जैसी दिखिष्णा वक्तों हमारे बी एस सर्मा वद्द्वा चैनल में आप सबी वक्तों का स्वागत हैं वक्तों आजम पुत्रेष्टी कथा हरिवंस पुरान के 22 में दिन की कथा का आरंब कर रहे हैं आप सबी ध्यान लगा करके इस कथा का समण करें गजान नम्भूत गडाद शेवितं कापेत्यम्भू फल चार वक्यनं उमासुतं सोक बिनाशिकारिकं नमामि विगनेश्वर पाद पंगजं गुरूरे ब्रह्मा गुरूरे विष्णु गुरूरे देवो मेश्वराह गुरूरे शाख्याते परंब्रह्णु तस्मैसी गुर्वे नमाः अखंडमन्राकारं व्याप्तम्ये नचराचरं तर्पदंदर्स्तम्ये नाः तस्मैसी गुर्वे नमाः क्रिष्णाए वासुदेवाए हरे परमात्मने प्राता कलेशे नासाए गोविंदाए नमो नमाः नेमिशे सूतमाशीना मभिवाद्या मामतिम कथामृतारसास्वादा कोशलोसोनिको भ्रिमीर सप्रथम भगवाशी रादाखिष्ण के चन कर्मा प्रिनाम करके शिरिव्यासी माराज सरस्वती देवी एवं सद्धिगोदेव के चन्नों का ज्यान करते हुए अपने माता पिता सभी पूजनों को आशिर्वाल लेत हुए भगवाशी वाकी व्यारी मुल्ली मुलूल्ला सी प्रात्ना काते ही गोविन हमको सद बुद्धी देना धर्म का राश्चा दिखाना अपनी बक्ती और कृपा रिष्टी सदा बनाए रखना बुलूंद्रा वन व्यारी लाले की जैंँ शिरी सुजी माराच रिषियों से बनन कते रिषिवरों समुद्र का मंतन प्रारम हुआ समुद्र के मंतन में सब प्रिथम जो है हला हल बिस निकला जिसे भगवान शिप जी ने रानन किया उसके बाद में उच्चे श्रवा नाम का घोड़ा निकला जिसे राजा बली ने ले लिया एरापत निकला उसे इंद्र ने लिया कलब ब्रक्षवी देवताओं की सान वना इसके साथ में अफसराएं रंबा और वसी अफसराएं निकली जिनको जो है देवताओं ने स्वर्ग में स्तान दिया फिर उसके बाद में मद्रा निकली जिसे राक्यसों ने गैन किया चंद्रमा निकला जिसे भगवान शिप जी को बेट किया गया कोश्रम मरी निकली जिस समुद्र मंतन से इस तरह से अनेकों रत्नट पन हुए। उसके बाद में समुद्र मंतन से प्रागत हुआ। और माता लच्मी के प्रागत के समय पर सभी देवता शक्ती से संपन्न हो गए इसके बार धनवंतरी भगवान कलस का कुम लिये हुए हाथों में लेकर के प्रगत हुए धनवंतरी भगवान के द्वाराई ओशिडियों का निर्मान हुआ उस समय पर राक्षिस जो है उस कलस को लेकर के वहां से भाग गए देवताओं ने पीछा किया राक्षिस जब भाग गए सभी देवताओं ने भगवान विष्णू का ध्यान किया भगवान विष्णू मोईनी का रूप डालन करके राक्षिसों के सामने प्रगत हुए और आखिसों को आपस में जगाते हो देखके का कि आप उच्छ कुलके हो आपको जो है मर्यादा के साथ में आपस में बाट करके इस अम्रत का पान करना चाहिए आप तो मा प्रवाव सालियो देवताओं को भी देना चाहिए भगवान विष्णु ने अपनी मोहिनी माया से असनों को मुईत कर दिया असनों को देवताओं के पक्ति लगाई सभी असरों से का क्या विए आपको में अमरत का पान कराऊंगी मोयनी भगवान धिरा सा अमरत लेकर के थोड़ा हिला करके दिखाते हैं कि पतला पतला में देवताओं को पिला देती हूँ और गारा गारा आपको पिलाऊंगी राच्षिसों की बुद्धी कमें वो तो केवल म मुईनी भगवान के रूप में माच्ट हो गए। सभी देवतां को अम्रिट प्ला दिया, आखिर में चंद्र सूर रह गए थे, राव के मन में ब्रह्म हुआ, राव देवतां का रूप धारन करके चंद्र सूर के बीच में वैद गया, सूर को अम्रिट प्ला दिया, और जब राव को पिलाने लगे। चंदरमा सूरी ने सारा किया। कि पुर्वो ये तो राक्यस है। भगवान विष्नु जांते थे पर पक्ती में भेध नहीं किया। भगवान विष्णू ने बचा कुछ अम्रिट चंडरमा के उपा डाल दिया जिससे पूरा चंडरमा अम्रिट में हो गया और भगवान विष्णू का रूप्धान करके सुधर्षन चक्र से राव का शिरकार डाला राव का धर जो है अम्रत पी चुका था इसलिए सिर्व धर अमर हो गए और उनको राव केतु नाव से जो है नौग्रे में इस्थान दिया और राव केतु उसी जिन से चंद सूर का गैन काते हैं एदा जो है भगवान बिस्नु के और लक्षमी जी के बिवाय की तयार होई सभी देवताओं ने बड़ा आयोजन किया और लक्षमी नारायन का बिवाय हुआ सभी देवता सक्ती संपन हो गए थे सभी देवताओं ने राजा बली की सेना पर राक्षिसों पराक्रमा करिया वहाँ पर देवताओं के द्वारा राक्षिसों का बदुआ राजा बली भी मारे गए पर राजा बली को सुक्राचाजी ने मर्ज संजीवनी बिद्या से जो ह पुनाद जीविट का दिया सभी देवताओं ने स्वरका इस्तान प्राप्त किया इदा राजा बली जो है शुक्राचार की सम्मति लेकर फिर ब्रामनों की सेवा काते हुए भरिगवर्श्य ब्रामनों के द्वारा आश्मेग यग कराया उन्होंने बहुत बड़े बड़े यग किये पिस सभी ब्रामनों ने अपनी अपनी सक्ती जो है शुक्राचार की सम्मति से राजा बली को सब दी राजा बली ने ब्रामनों की सक्ती से संपन्नों करके इंद्र पर आकमन का दिया और इंद्र का स्वर्ग का आसन छिन लिया और स्वयम आरोन हो गया राजा बली के धर्म में राजी में जो है धर्म चारोर चा गया राजा बली के राजी में जो है राक्यस राजिरो था पंदु पहला जी का पोता था राजा बली ने हार जगए वि पीडित देखा, उन्होंने पयोब्रित धारन किया, भगवान विश्नु की तपस्या करी, भगवान विश्नु प्रगत हुए, और का है देम माता, तुमारे मन में जो भी इच्छाओ, हमसे बरदान प्राप्त करो, माता अधितीने का प्रवू, मैं चाहती हूँ, कि आप जो ह भगवान विश्नु ने का, कहे माता, इस समय पर असुर इतने प्रवाव साली हो चुके ही, क्योंकि ब्राम्मनों की सेवा बहुत करता है, विश्नु वक्ती बहुत करता है, धर्म का राज स्थापित है, इसलिए मैं उनका बढ़ नहीं कर सकता, हां उनसे चल करके, तुमार पत्रों करके में पनूंगा, भगवान विश्नु उन्ता ज्यान हो गए, भाद्र पद्र सुग्ल पक्खे द्वारशीत थीको, भगवान विश्नु बामन के रूप में माता अध्तिय के और कश्व प्रशी के द्वारा प्रिकत हुए, बुलो बामन भगवाने की जैं, उस स समय सभी देवताओं ने आकर के फूलों की वर्सा करी, ब्रह्मा जी ने कमंडल दिया, सूर्य ने जो है, उनके लिए पादगा दे, बरों ने छत्र दिया, प्रश्वी ने उनके लिए आसन दिया, बामन भगवान जो है, उसी समय राजा बली की यग्ग की तरब चल दिये, राजा बली की यग्ग की तरब जा रहे हैं, बामन भगवान ने राजा बली की यग्ग में पहुँच करके, जब प्रवेश किया, बामन भगवान के तेज से सभी प्रजासद, जितने भी सवासद वे थे थे, सभी ब्रामन ने समझा, मानु साक्षात अगनी यग्ग पुर शिवा कर सकता हूँ, हे बामन, मुझे आज्याद हैं, बामन भगवान ने का राजन, मुझे केवल तीन पग भूमी चाहिए, मैं केवल अपने रहने के लिए, इस्थान के लिए, जितनी जगे में पूजा पात कर सकता हूँ, तीन पग भूमी की आचना करता हूँ, राजा ब उस समय पर सुक्राचाजी ने ज्यान लगा कर कि रेखा ये तो साक्षाट विश्नु हैं त्रिलो की नाथ हैं ये तीन पग में ही राजा बली का सब कुछ तीनों लोकों की संपत्य छिन लेंगे राजा बली से का राजन इन्हें तीन पग भूमी मत देना ये अर्षब करती के द्वारत पनुएं स्वें त्रिलो की नाथ हैं ये तुम्हारा सब को छिन लेंगे राजा बलीने का गुर्देव अगर त्रिलो की नाथ मेरे द्वार पर याचक बन के आएं तो इससे बड़ा भागी क्या होगा संसार में पहली बार मुझे ऐसा सुवाग मिला है जो त्रिलोक पती तीन लोक के स्वामी मुश्याज बिच्चा मांग रहे है ऐसा अफसर में जाने क्यों दूँ सुक्राचाजी रूट करके वहां से चले गए उसी समय बामन भगवान ने राजाबली से संकल्व करने को का राजाबली संकल्व कर रहा तो स्क्राचाजी अपने Σिस्ट की समपत्ती बचाने के लिए गंगा सागर की टूटी में आ करके बैट गई उस समय भगवान विष्णु ने का जो दान कने से रोकता है उसका जो है एक दृष्टी होनी चाहिए इसकी दृष्टी में भेड़ है तो सुक्राचार की एक आँग को कुसा से फो दिया सुक्राचार की आँग फूटने पस सुक्राचार वहां से बिलाव करते हो भाग गए बामन भगवान ने तृविक्रम रूपदान किया दोई पग में एक पग में नीचे के लोग और दूसे पग में उपर के सभी लोगों को नाप लिया तीसरा कडम राजन में का रखूं या तो मुझे तीन पग भूमी का बचन दो या नर्ख जाने के लिए तयार हो जाओ राजा बली ने का भगवन में आपके बचनों के सामने कुछ नहीं कह सकता तब बिंड्या वली जो राजा वली की पतनी थी उन्होंने का प्रिवू मेरे एक प्रिश्न का उत्ता दें कि धन बड़ा होता है या धनी बड़ा होता है बामन भगवान ने कादे भी धनी बड़ा होता है धन तो जड़ है धनी धन से बड़ा है तब बिंडा वली ने राजा बली को उनके चनों में डाल दिया प्रवू मेरे पती दो लोग, तिर लोग के स्वामी है, तीन लोग आपके दो कदमों में आ गए तो उससे बड़े मेरे स्वामी हो गए, क्या एक कदम भी नहीं हो सकती बामन भगवान ने राजा बली के मस्तप पर अपना पैर रखा, तीसा कदम पूरा किया का भग्त, तुमने मेरा भग्त होने का चरतात प्रशिद्ध कर दिया आप जैसा वक्त संसार में कोई निवा, मैं तुम्हें चलने आया, खुद चला गया, पुत्र, तुमारे मन में जो भी चाओ, मुझसे बरदान मांग लो राजा बली ने का भगवन, आपने मेरे लोग की संपत्ती दोई कर्मों में ले लिया, मेरे सरीर को भी तीसे कदम में ले लिया, अब आउसे क्या मांगूं, अगर आप देना चाहते हैं, तो मुझे ये दें, कि हमेशा आप मेरे दरवार पर पैरेदार बन के रहें, जिससे आते जाते हर समय, मैं आपका डर्सन कर सकूँ, बामर भगवान ने का राजन चलने तुम्हे आयता, खुद में छला गया, सुताल लोक में तुम राज करो, पुत्र, तुम जो इंद्र बनना चाहते थे, इस समय की जो विविश्था चल लगी है, पुरंदर नाम का इंद्र इसी राज करने दो, अगला जम मनमंतर आएगा प्लेले के बार, उस समय पर में तुम्हे इंद्र बनाऊंगा, बामर भगवान, राजा बली के साथ सुताल लोक चले गए, सबी देवताओं ने आकर के फूलों की वर्सा करी, शिरी सूजी महराज कहते हैं, रिशियों, बैसंपर रिशी ने राजा जिनमें से सिका राजन, इस तरह से बामन भगवान ने, तृलोक की संपत्ति का राज इंद्र को दिया, हे राजन, गव, ब्रामर, सादू और धरम की रक्षाख ले भगवान नाना प्रकार की योनियों में अवतार गैन काते हैं, राजती सत्वरित के लिए जब प्रिले काल का समय था, भगवान ने मतस रूपदारन किया, एक समय पर ब्रह्मा जी को अचानक नीड आ गई प्रिले काल का समय था, चार हज़ार युगों का ब्रह्मा जी का एक दिन होता है, चार हज़ार युग की एक रात होती है, रात के समय ब्रह्मा जी को जैसे नीड आई, उसी समय पर हैग्रिम नाम का राच्छस ब्रह्माजी के बेडों को चुरा करके पाताल लोग ले गया उस समय भगवान ने उस दानव के द्वारा बेडों का अपरा नुगा देख करके मतस रूप दारन किया और कृत की नदी में आकर के छोटे से मतस के रूप में वहाँ पर रहने लगे उसी समय पर राजा सत्वरत जो है वहाँ पर इस्नान करने को गया और मचली के रुप में भगवान ने का है राजन मैं छोटी सी मचली हूं मेरी रक्षा करो ये कह कर कि राजा की अंजली में आ गई यहां बड़ी मचलियां मुझे खा जाएंगी सत्वित राजा ने उन्हें कमंडल में लिया तो थोड़ी देर में किन लगी राजन मैं इस कमंडल में नहीं समा रही हूं में लिए बड़ा इस्तान चाहिए राजा ने उन्हें बड़े बरतन में रखवाया थोड़ी देर में बड़े बरतन का अका ले लिया राजन मैं इस म की विचित्र मचली है ऐसी मचली मेंने कभी ने देखी उठवा करके जैसे समंदर में दुवारा दलवाना चा का राजन यहां पर बड़े बड़े जीव मुझे खा जाएंगे तो राजा सत्वित हाद जोड़के खरे हो गए कि आप कोन हैं जो ऐसी लीला कर रहे हैं आपकी ल लुगत हुए और का कि राजन आज से साथ में दिन संसार का प्रिले हो जाएगा उस समय पर प्रिले में कुछ भी नहीं बचेगा चारों तरब केवल जली-जल होगा संपों में पृत्वी नीचे के लोग पृत्वी जल में समा जाएंगे राजन उस समय पर आप अभी से सं उसका जोड़ा नाग नागिन का जोड़ा तीरे मकोरों का जोड़ा चौरासी लाख योनियों की जोड़े और साथ में जितने प्रिकार के अन्ने सभी रातुएं रस सब के बीज रख लो क्योंकि प्रिले काल में सब को नश्त हो जाना है उस समय पर जब प्रिले आएगी एक नौका हैगी और नौका में तुम सभी सामगरी ले करके उन पे चड़ जाना जब प्रिले का जल होगा चारों नौका डगमगाने लगेगी उस समय में मतस रूप में आँगा और आप मेरे शींग से इस नौका को बांदेना में प्रिले काल में तुमें प्रिले के जल में ब तिख्या करने लगे प्रिले काल का समय आगया चारों अंधिकाथ चा गया चारों त्रायँ माम होने लगी पूरी प्रिट्वी जल्में ढूबने लगी आकाश भी जल्में लिए नीचे के लोग भी हो गए उस समय पर एक नौका आई नौका बहुत पर ही विशाल कई हज्जा योजन की बीच में पहले हुए थी उस पर सत्त बृत मनु ने सभी सामग्रियों के साथ चौराशी लाख यूनियों के एक जोड़ा जितने भी अन्न रस फले संसार में सभी के साथ में उस नौका में चड़ गई अपने राज को छोड़ करके सब को छोड़ के उस पर चड़ गए उसके बाद में उसी समय पर संसार की पूरी प्रिथवी जल में डूब गई सभी जीवों का ना सो गया कुछ भी नहीं बचा उस समय नौका डगमगाने लगी प्रिले काल की आंदी थी क्योंकि चार हज़ार युगों तक जो है वो प्रिले रहनी थी उस समय एक मचली आए मतस रूप में भगवान आए मतस के शीन से जो नौका को बांदिया और उस समय पर मतस भगवान प्रिले काल के जल में शेर कराते हुए राजा सत्त बृत मनू को ब्रम ग्यान का उप्रेश दिया जिसे मतस पुरान का गया प्रिले खतम होने पर भगवान ने गरीव राक्षिस का बद करके बेदों का उद्दार किया ब्रमाजी को सौपा और राजा सत्त बृत मनू ने फिर दुबारा से सिष्टी रची इसलिए उस सत्त बृत मनू के नाम पर ये बेवस मन मनता चल रहा है इस तरह पिर सत्त बृत मनू के आगे चल के पुत्र सुब्णमन हुए जिनको पारवती के स्राप से इस्तियोनी प्राप्त हुई फिर बेवस्त मनू के दस पुत्र हुए थी जिन में सरंग जो है इसे स्राप लग गया था सारंग जो है इससे गलती से गौत्यावेती इसलिए इन्हें सूद्धोने का स्राप ले दिया फिर इन्होंने योग साधना के द्वारा सरी को नश्ट किया इसी बंश में आगे चल के नबग हुआ नबग के नाबाग इसी बंश में अंबरीस हुए अंबरीस जो है भगवान विश्णों के अनन्य वक्त थे प्रित्यक एकादशी का भ्रत काते थे एक समय पर दुर्वासा रिशी माराज अंबरीस के यह पर आए दुर्वासा रिशी को माराज अंबरीस ने भोजन करने का निमंत दिया एकाद रसीत थी पूरन हो चुकी थी दुर्वासी को परायन करना था दुर्वासा रिशी के लगे राजन मैं अभी इसनान करके आता हूं तब आकर के भोजन करूंगा अधर माराज अंबरीस ने रेका दुर्वासा रिशी ध्यान समाधी में ठोड़े लीन हो गए दुआसी तिती नस्त हुए रही थी समय निकला जा रहा था पैयान का समय निकला जा रहा था ब्रामनों से परामर्ष करके उन्होंने तुर्वासा रिशी दल जो अर्पन कर लि जिससे बृत की पूरंता करी उसी समय पर अम्रीश के पास में दुर्वासा रिशी आए उन्होंने राजा को प्रसंद चित देखा का कि राजा ने लग रहा है भूजन कर लिया है तब तो इसने दौर्शी का बृत पूरन कर लिया है दुर्वासा रिशी कुरोड़ हो गए अ उस समय पर जैसे कृत्या राखेशी उटपन किया कृत्या जो है अम्रीश राजा को जो है खाने के लिए दोड़ी अम्रीश राजा हाथ जोड़ करके खड़ी रहे और चर्णों में गिर पदे हे ब्रामदेता मुझे खिमा करे उसी समय पर सुदासन चक्र आया और जिसने क प्रित्या को जला करके वस्म कर दिया दुर्वासा रिशी की तरफ बढ़ा दुर्वासा रिशी सुदासन चक्र से बैवित हो करके तीनों लोकों में भागने लगे पंदु कहीं भी जो है सुदासन ने पीछा ने छोड़ा तब भगवान विष्णों के पास गए विष्ण राजा अम्रिस के पास ही जाओ क्योंकि आपने उनका अपमान किया है उस राजा ने भोजन नहीं करा तुर्वासा रिशी गये और राजा अम्रिस से खिमा यासना करने लगे तव राजा अम्रिस ने सुदासन चक्र से का है सुद्रासन अगर मैंने ब्रामनों की तन मन से सेवा करी है विष्णु भक्ति सचे वावसे करी है तो आप सांत हो जाएं इन रिशी को नस्त ना करें सुद्रासन शांत हो गया तव राजांअमरीज की भक्ति को जो है एक आदशी बृत के मेहत को दुरवासा रिशी ने नमस् दे करके वहां से उसी समय पर प्रिस्तान कर जाते हैं भक्तों एक आदसी का युक्त सामच्टरे बीरो दडाद दोह सी वितम दोह सी का अंदर्देश है एक आदसी ब्रत राजा मुरीश ने दोह सी में पराएं क्यों करा कहते हैं कि द्वादशी ब्रिद्दा एक आदसी का ही ब्रत करना चाहिए दसमी ब्रिद्दा एक आदसी का कभी ब्रत नहीं करना चाहिए कई बार होता है आप जो देखते हैं वीडियो के एक आदसी का ब्रत किसने रखना है एक आदसी ब्रत दो प्रिकार की होती है एक आदसी इसमात और बैष्णाव इसमात का पत्रुदा होता है दसमी बृद्दा जो दसमी के साथ एक आदसी लग जाती है उसे दसमी बृद्दा इसमात कहते हैं उसका बृद्द कभी ने रखना चाहिए उसका फल मोहनी देविको चला जाता है जिसकी कथा भी आगे चलके हम सनाएंगे और है की ऐ सात्र चाई एक गडी कारशी आ रही है उसका ब्रत्र रखना चाहिए इस में रहादा जी का विमत है कि लकत्र समी बचपन गड़ी हो गड़ी उसे का त्याग करके रहा करें ऐ Mississippi गड़ कोांग में एक सिर्से बतलाचा इकाडरसी वृद्ण होुवागा यह जाता है तब हुआ जाता है तब काजय है यह सो सब्सक्राइब करना चाहिए चाहें थोड़ी सी गड़ी क्यों नहीं हो इसलिए बक्तों हमेशा ध्यान रखो देघिकाथ मेशा ध्यान चली नहीड वरीडियसे मेशा ठीक हो अज को मांनतों आज के रखोंधक परने को हैंगे अथि कहलेक ऑने Carryہ किष्धागे का ध्या करेंगे आप सबीकोचसे किष्यां जय जय सुरी शूरी रा दे जय जय सुरी रा दे जय जय सुरी रा दे श